Hello everyone, welcome to the PCMB digital Gurukul channel. इस वीडियो में हम आठवीं क्लास एट्थ की मैथ की worksheet थर्टी नाइन उनतालीस करेंगे, जिसकी डेट है पच्चीस February. इसमें हम स्टार्ट करने वाले एक नया चैप्टर मेंसुरेशन, और मेंसुरेशन से रिलेटेड जो हमारे जितने भी फिगर्स डायग्राम्स होते हैं उनका हम यहाँ पे जो है क्या करने वाले हैं, रिवीजन करने वाले हैं। क्या किस टाइप की शेप होती है, क्या प्रॉपर्टी होती है, उसका एरिया कैसे निकाल सकते हैं और पेरीमीटर कैसे निकाल सकते हैं। We see different kinds of things around us. हमारे आसपास बहुत तरह की चीज़ें दिखाई देती हैं। All things have some shapes, हर एक की कुछ ना कुछ शेप होती है। जैसे कि आप लूडो खेलने वाले जो होता है, डाइस होता है, उसकी शेप क्या होती है, क्यूब के फॉर्म की होती है। आपकी अगर नोटबुक की आप शेप देखोगे तो क्यूबॉइड होती है। आपने ट्रायंगुलर शेप देखी होगी, पेंसिल की शेप देखी होगी, ऐसे बहुत सारी शेप्स आपने देखी होगी। Some of which are complex and some are easy. Some of which are called as geometrical figures because their properties and shape have been defined by us. यानी जिसकी शेप और प्रॉपर्टी साइज हम डिफाइन कर पाए वो हमारे जियोमेट्रिकल फिगर्स हैं। लाइक पैरामीटर, सर्कमफ्रेंस। पैरामीटर और सर्कमफ्रेंस सेम है, बस सर्कल के जब सर्कल होता है तो हम सर्कमफ्रेंस बोल देते हैं, जब हमारे ट्रायंगल या जो लीनियर लाइन से बनी होती है पैरामीटर बोल देते हैं। Area and volume of this shapes known to us. Today we will read about some of this geographic shapes. तो इनके बारे में पढ़ने से पहले फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि कोई भी वीडियो मिस ना हो। तो पहला डायग्राम हमें दिया गया है ट्रायंगल। ट्राई एंगल, ट्रायंगल, ट्राई माने थ्री, जिसमें तीन एंगल हो, one two three, three angles वाला ट्राई एंगल, ठीक है। तो एक क्लोज फिगर होती है, क्लोज होनी चाहिए, ओपन नहीं होनी चाहिए। जैसे ये एक दो तीन, तीन लाइनें है तो यहाँ भी है, लेकिन ये ओपन है। तो क्लोज फिगर, क्लोज फिगर क्या होती है, जो हमारे प्लेन को दो या थ्री एग्जैक्टली थ्री पार्ट्स में डिवाइड कर दे, एक बाहर वाला, एक अंदर वाला और एक इसके ऊपर वाला। A close figure made of three line segment, तीन लाइन सेगमेंट से बनी होती है, वन टू थ्री, और क्लोज हो उसको हम बोलते हैं ट्रायंगल। अगर इस साइड की लेंथ हमारी ए हो गई, इसकी बी हो गई सी, तो इसका पैरामीटर क्या हो जाएगा, A plus B plus C. तो पैरामीटर हो गया A plus B plus C. तो अगर हम कोई भी हाइट ले ले किसी भी एक, हम जो है पॉइंट से, किसी भी एक किनारे से अगर हम सामने वाली जो है साइड पे क्या करें, परपेंडिकुलर डाल दे, तो वो हमारी हाइट बन जाती है। तो एरिया हमारा क्या होता है ट्रायंगल का, one upon two base into height. Next figure हमारे पास स्क्वायर, स्क्वायर की सारी साइड इक्वल है, ए है तो ये भी ए होगा, ये भी ए और ये भी ए। ये भी एक क्लोज फिगर होती है जिसमें फोर साइड्स होती है और चारों की चारों साइड्स इक्वल होती हैं, प्लस नाइन्टी डिग्री का एंगल होता है। अब कहने को तो ये शेप भी है हमारे पास, इसमें मान लिया चारों साइड इक्वल, लेकिन ये स्क्वायर नहीं होगी। स्क्वायर चारों साइड इक्वल होने के साथ साथ एंगल भी हमारा नाइन्टी डिग्री का होना चाहिए। पैरामीटर क्या हो जाएगा, A plus A plus A plus A four A, और एरिया हो जाएगा A square. Next rectangle, rectangle हमारी क्लोज फिगर होती है जिसमें अपोजिट साइड इक्वल होते हैं। स्क्वायर में क्या होता है, सारी साइड इक्वल होती है और रेक्टेंगल में अपोजिट साइड्स इक्वल होती हैं।
यानी कि ये एल है तो ये भी एल होगा, अगर ये बी है तो ये भी बी होगा। तो पैरामीटर क्या होगा, L plus L two L, B plus B two B, two L plus two B, two को माना जाएगा two into L plus B, और एरिया हो जाएगा length into breadth L into B, और इसमें भी एंगल हमारा 90 डिग्री का बनेगा। नेक्स्ट है हमारा पैरेललोग्राम। पैरेललोग्राम में क्या होता है कि हमारी जो अपोजिट साइड्स इक्वल और पैरेलल होती हैं, एंगल कोई भी हो सकता है, 90 डिग्री 80 डिग्री कोई भी हो सकता है, लेकिन अपोजिट साइड इक्वल होनी चाहिए और पैरेलल होनी चाहिए, ठीक है। एरिया क्या होगा, इक्वल है तो अगर ये ए है तो ये भी ए होगा, ये बी है तो ये भी बी होगा, तो A, A plus A two A, B plus B two B, two common लेके टू ए प्लस बी हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा, पैरामीटर हो जाएगा। अब आप क्या करो, कोई भी एक हमारी जो है क्या निकाल लो, हाइट निकालो, ये एच हो गई, तो हमारा एरिया होगा बेस इंटू हाइट। अगर हम यहाँ से परपेंडिकुलर डालते तो ये हाइट हो जाती, ये हमारा बेस हो जाता, तो हमारा हो जाता एच इंटू ए। तो जिस पे हमने परपेंडिकुलर डाला वो हमारा बेस होता है ना, तो बेस इंटू हाइट हमारा एरिया होता है पैरेललोग्राम का। अब रोम्बस की बात आ गई, फोर साइड इक्वल होती है, ये तो ट्रू था, लेकिन एंगल 90 डिग्री का होना जरूरी नहीं है। डायगोनल्स आर परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, और उसके डायगोनल क्या होता है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होते हैं। एरिया क्योंकि चारों साइड इक्वल है, अगर ये ए है तो ये ए है, ये ए है, तो एरिया हो गया फोर ए। आप कहोगे पैरेललोग्राम में इसमें क्या फ़र्क है, देखो पैरेललोग्राम के जो हमारे डायगोनल होते हैं ना, वो ज़रूरी नहीं है कि एक दूसरे के साथ 90 डिग्री का एंगल बनाए, लेकिन रोम्बस में ये ज़रूरी है। डायगोनल एक दूसरे को 90 डिग्री एंगल बनाते हैं और बाइसेक्ट करते हैं। बाइसेक्ट तो पैरेललोग्राम ही करते हैं, लेकिन 90 डिग्री का बनाते हैं, ये मेन कंडीशन है। और एरिया क्या होता है इसका, one upon two D one, यानी कि एक डायगोनल का लेंथ और मल्टीप्लाई सेकंड डायगोनल की लेंथ। फिर आता है ट्रेपिजियम। ट्रेपिजियम में भी फोर साइड्स होती है, दो साइड पैरेलल होती है और दो नॉन पैरेलल होती है। One pair of opposite sides are parallel. देखो ये पैरेलल है लेकिन ये पैरेलल नहीं है। इक्वल साइड्स इसमें कोई भी नहीं होती, मतलब हो भी सकते हो नहीं भी, लेकिन ऐसी कोई कंडीशन नहीं है। बस कंडीशन ये है कि दो साइड हमारी इसमें पैरेलल होती हैं। अब यहाँ से हमने लेंथ ले ली, तो हमारा देखो ए बी सी डी, तो ये तो पैरामीटर हो गया, और हमारा एरिया का one upon two height into A plus B, यानी जहाँ से हमारा परपेंडिकुलर डाला गया और जिस पे डाला गया ए प्लस बी। नेक्स्ट हमारे पास यहाँ पे नॉर्मल क्वाड्रिलेटरल। क्वाड्रिलेटरल तो सभी थे, तो क्या होता है एक क्लोज फिगर जिसमें फोर लाइन सेगमेंट हो। अब हमने ये एक क्या ले लिया, यहाँ पे डायगोनल ले लिया, उसके अपोजिट साइड से हमने क्या किया, परपेंडिकुलर डाल दिया। तो एरिया हमारे पास क्या होगा, वन अपॉइंट टू, जिस परपेंडिकुलर पे हमने जो जिस हमारा जो डायगोनल पे परपेंडिकुलर डाला था वो इंटू जो परपेंडिकुलर डाले गए थे उन दोनों को ऐड कर दो। One upon two D one into H one plus H two, ये हमारा एरिया हो गया, और पैरामीटर चारों साइड का sum A plus B plus C plus D.
बात आती है सर्कल की। The set of all points located at the same distance from a fix point. कोई भी एक फिक्स पॉइंट है उससे सेम डिस्टेंस पे जितने भी पॉइंट है उन सबको हम मिला दें तो हमारा सर्कल बन जाता है। इसकी जो सरकमफ्रेंस होती है इसको हम सरकमफ्रेंस बोलते हैं। बाकी सब में हमने पैरामीटर बोला था, लेकिन सर्कल के टाइम पे हम उसको सरकमफ्रेंस बोलते हैं, यानी हिंदी में परिधि भी बोलते हैं। उसकी वैल्यू तो टू पाई आर, और पाई की वैल्यू या तो हम थ्री पॉइंट वन फोर लेते हैं या ट्वेंटी टू अपॉन सेवन लेते हैं, और एरिया होता है इसका पाई आर स्क्वायर. तो ये बहुत सारे हमने यहाँ पे रूल्स देखे और इन फॉर्मूलाज को याद रखना बहुत ज़रूरी है। ये सिर्फ आपके एट्थ क्लास में नहीं, नाइन्थ, टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ में हर जगह आपको ये काम आने वाली है। तो इस वीडियो को अच्छे से देखिए, बार बार रिवाइज कीजिए और वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर कीजिए। Thank you for watching the video.